नमस्कार, आज अपने इस वीडियो में मैं आपको एक crystal grid बनाना सिखाऊंगी जो कि हम success के लिए बनाते हैं success चाहे हमको किसी भी field में चाहिए हो, चाहे business के लिए हम use करें, चाहे job में success चाहते हो या फिर हमको exam दे रहे हो, उसमे success चाहते हो, मतलब जब भी आप किसी काम में सफल होना चाहें, तब आप इस crystal grid को बनाएंगे ये एक ऐसी grid है, जो आपके लिए prosperity लाएगी, आपके लिए सफलता के सारे रास्ते खुलेगी इसमें हम बहुत सारे crystals use करेंगे, इसमें हम जो भी crystal use कर रहे हैं, वो अगर आप चाहें, बिना grid के भी crystal use करते हैं और आप crystals अपना result देते हैं, अगर आप उनकी grid ना भी बनाएं तो, लेकिन जब हम grid बनाते हैं, तो उसके पीछे कारार ये होता है, कि उसमें छुपा हुआ उसका geometric shape, जो उसमें सबसे important crystal grid में होता है, वो उसका shape होता है, कि आप किस shape में उसको बनाने जा रहे हैं, क्योंकि हर जो shape होता है, वो कुछ ना कुछ चीज को reflect करता है, जैसे कि triangle हुआ, जैसे कि circle हुआ, तो जब भी हम इन symbols को use करते हैं, तो इसका कुछ ना कुछ result जरूर आता है, तो इसलिए crystal grid, अपना crystal grid बनाने के पीछे logic यही होता है, कि हम बीच में अपनी wish रखते हैं, विश के इसलिए crystal energy, अच्छी energy, positive energy को लेकर center में आएंगे, center में रखे हुई आपकी wish के पास आएंगे, जिससे कि आपकी wish पूरी होगी, तो crystal grid बनाने के पीछे यह logic होता है, तो इसलिए हम बनाते हैं इसको, अब मैं आपको इसका method बताती हूँ कि क्या method से हम success के लिए crystal grid यह दिखाती है, देखिए, इसका shape देखिए, इसमें आपको क्या-क्या दिख रहा है, एक है इसमें circle, circle जो होता है, उस वो हमारा focus, किसी भी काम के लिए हमारा focus, हमारा concentration बढ़ाने के लिए हम use करते हैं, तो यह है इसमें circle, साथ में बना हुआ है triangle, triangle एक ऐसा symbol है, जो कि हमा सारे अंदर creativity बढ़ाता है triangle, तो triangle हमने इसमें use किया है, इसके अलाबा octagon इसका shape है, octagon एक ऐसा symbol है, जो कि success से जुड़ा हुआ है, जब भी आप success से जुड़ी कोई बात करते हैं, तो आप octagon shape को use करते हैं, तो इसमें यह तीन तरीके के shape इसमें use हुए हैं, तो यानि तीन चीजें हमारे काम से, prosperity से, success से जुड़ी हुई हैं, अब हम इसको देखेंगे कि हम इसको बनाएंगे कैसे, उससे भी पहले आपको बताती हो कि इसमें मैंने crystals क्या-क्या use किये, देखिए, सबसे पहले मैंने इसमें use किया है, पाइराइट, पाइराइट हमें center के लिए यू आपके पास नहीं है, तो आप इनकी चगें दूसरा यूज कर सकते हैं, जैसे मैं center में pyrite यूज कर रही हूँ, आपके पास अगर tiger eye है, तो आप tiger eye भी center में use कर सकते हैं, क्योंकि tiger eye आपका self confidence बढ़ाएगा, एक तरफ जहां आपको काम में सफलता देगा, वहीं दूसरी हो self confidence बढ़ाएगा, यही काम pyrite करेगा, तो दोनों में से जो crystal आपके पास हो, उसको आप center के लिए use करेंगे, इसके अरावा मैं use कर रही हूँ, green adventuring, green adventuring success से जुड़ा हुआ है, opportunities से जुड़ा हुआ stone है, किसी भी field में, जिस भी field में, चाहे business, job, पढ़ाई, लिखाई, से पहले आता है, तो इसमें हमने green adventuring के आठ टंबल यूज किया हुआ, आपको आठ ऐसे green adventuring की यूज परी, इसके अलावा हमने use किया है, black obsidian, black obsidian हमारे root चक्रा से जुड़ा हुआ stone है, बहुत ही powerful और protective stone है, यह भी दो stone है, मैं इसमें दो stone यूज कर रही हूँ, एक यह से जो भी stone आपके पास हो, आप use कर ले, क्योंकि दोनों का काम एक ही है, black tomlin और black obsidian, दोनों मैंने protection के लिए use किये हैं, दोनों मैंने use किये हैं, कोई भी obstacles को हटाने के लिए, यानि आपकी सफलता के रास्ते में जितने भी बाधाएं हैं, उन बाधाओं को हटाने का काम ये stone करेंगे, आपके उननती, आप जो भी आप अच्छा काम चाहते हैं, उसमें किसी की बुरी नजर ना लगे, किसी भी तरह की बाधाना आए, उसके लिए, इन में से कोई साभी एक stone आपको यूज करना है, जो आपके पास हो, आप चाहें black tomalin, इनके आपको तीन पीसे यूज करने होंगे, इसको हम ट्राइंगल शेप पर यूज करेंगे, यानि आपकी विश को पूरी होने में कोई जो भी रुकावटे आएंगी उनको ये दूर करेंगे, तो हमने ट्राइंगल पर यूज करना है, हमको तीन पीसिस की ज़रूरत पड़ेगी, या तो तीन आप ब्लै यूज करना है, अब मैं आपको बताती हूँ कि हम इसको कैसे बनाएंगे, देखिए, तो देखिए मैंने आपको पहले किस शेप पे हम ये बना रहे हैं, वो मैंने आपको दिखा दिया है, ये शेप आपने बना के ऐसा रख लिया, अब देखिए जब भी हम क्रिस्टल ग्र सबसे बेखिए जोंड हैं. आप उन सिमम्म बनाएंगे. अगर आपने कड़ना रेकी भी किया हुआ है, तो आप क्रिया सिम्मल, वसुधा सिम्मल आप इन सब सिम्मल को अपने हाथ में ड्रॉ कर ले ये。 उसके बार सारे अपने अपने अनजल, आर्च अनजल को सब को कॉल क करेंगे ताकि सब लोग आपकी विश को पूरा करने में मदद करें आपके आसपास रहें अब आप क्रिस्टल ग्रेड अपनी बनाना शुरू करेंगे देखिए सबसे पहले आप किसी भी कागज में लेकर अपनी विश लिख लीजिए जो भी आपकी विश हो आप अपनी जाती है मैंने बहुत वीडियो में सिखाया है अगर आपको विश्चिट बनानी नहीं आती है तो आप विश्चिट बनाने वाले जो विडियो हैं कैसे बनाई जाए उनमें आप जाकर देख सकते हैं अब इसमें मैं विश्चिट कैसे बनानी बहुत डेटेल में नहीं बता क्रिस्टल्स हर तरफ से पॉजिटिव एनरजी खीच कर यहां पर दे इसलिए हमें सेंटर में यहां पर विश्चिट रखिए हैं विश्चिट रखने के बाद जिस भी विक्ति की सफलता के लिए आप ग्रिड बना रहे हो उनके नाम से प्रोग्राम्ड क्रिस्टल आप इस तरीके से eight tumbles आपको use करने हैं उपर यहां से शुरू करके आप इस तरह से 8 इनको जमा लीजे यह आपने यहां पर इनको 8 इनको जमा लिया अब इसके बाद आपको क्या करना यानि यह जितनी भी आपकी wish है उस wish को पूरा करने के लिए आप यह स्टोन्स काम करना शुरू करेंगे यह यह पूरी बाहर से अनर्जी लाकर आपकी विश्चिक तक पहुचाएंगे तो यहां पर इनको ऐसा अच्छा दूसरा अब आपकी विश्च को पूरा करने में विश्च को पूरा होने में किसी प्रकार की बाधा ना आए तो इन बाधाओं से बचने के लिए हम यूज कर रहे हैं तो मैं यूज कर रहे हूं ब्लैक टर्मलिन तो ब्लैक टर्मलिन हमने यहां रख दिया क्योंकि सबसे ज्यादा प्रटेक्टिव स्टोन ब्लैक टर्मलिन है हर तरह की बाधाओं को हटाने वाला आपको सुरक्षित रखने वाला स्टोन है ब्लैक टर्मलिन तो मैंने यहा पर मैंने रखा black obsidian, यह है black obsidian, और दूसरा तीसरा यह black obsidian, इस तरीके से, ऐसे आप रखिये, यानि आपकी इच्छाओं को, आपकी खुशियों को हर तरफ से पूरी करने के लिए सारे crystals ऐसे रखें, किसी की भी नजर ना लगे, कोई भी परेशानी बाधा आपके उन्नती में ना आए, इसके लिए हमने यह सब्रग दिया, तो इस तरीके से यह तयार हुई आपकी crystal grid, अब अगर आप रेकी में हैं, तो आपने रेकी शक्ती को पहले ही call किया है, अब आप इसको चार्ज भी करेंगे, आप इसको ऐसे करके चार्ज करेंगे, अपनी affirmations देंगे, कि आख कोई बात ने, crystal grid आपकी यह तयार हुई है, आप डेली इतना करेंगे कि आप जब भी नहा के अपनी पूजा पाथ हम लोग करते हैं, तो आप धूप अगरबत्ती अपनी crystal grid पे डेली लगाएंगे, क्योंकि इससे भी धूप लगाने से भी crystals चार्ज रहते हैं, उनकी सुरक्षित रहते हैं, स्वच्छ रहते हैं, तो आप अपनी crystal grid को रोज धूप अगरबत्ती डेली दिखाएं, और एक ऐसी जगह पे crystal grid बनाएं, जहां पर इसको कोई बार बार टच ना करें, यह डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, जब तक कि आपकी विष पूरी ना हो जा जब आप हटाएंगे, तब फिर दुबारा से पूरी जब आपकी विष पूरी हो जाएगे, तब आप इस grid को हटा कर दूसरी विष के लिए भी इनको बाद में crystals यूज कर सकते हैं, तो साथियों इस तरीकी से यह crystal grid बनाई जाती है, जिसको हम success के लिए यूज करते हैं, प crystal grid बनाने में कुछ परिशानी आए, तो आप मुझसे बाद कर सकते हैं, और अगर आप मुझसे रेकी सीखना चाहें, या switch words या कोई और course करना चाहें, तो आप मुझसे बाद कर सकते हैं, धन्यवाद